हलो फ्रेंज नमस्ति चिन्नो 37 चैनल पर आम सबी को स्वालत है और मैं आज आपको बताने वाले हूं कि हमें फेशियल करते टैम कौन से स्टैप्स है जो फॉलो नहीं करने चाहिए ताकि हमारे फेश पर कोई स्क्रेश नहीं आई क्योंकि हम क्रीम से मसाज करते हैं और और आमिल के साथ अपने फिस पर एप्लाइक कर रही हूं आपके स्टैप्स कभी भी यूने होने चाहिए अगर ऐसे करना है तो बहुत हलके हाथ से बिल्कुल लाइटली कीजिए नहीं तो क्या होता आपकी स्क्रेश आ सकते हैं स्क्रप से इसलिए हमें से राउंड में कीज हैं तो अगर आप इस तरीके से करते हो तो बहुत क्यारी करना होगा क्यूंकि आपकी स्क्रेश आ सकते हैं इसलिए राउंड में ही कीजिए यह तकि राउंड रूंड हुए कि चिन पर करना आपको तब या ऊव्को राउंड महीं करना है नॉच पर भी राउंड में ही करना है यहां आईज में इस तरीके से जब आपको इस तरीके से सीधा करना पड़े तो बहुत लाइट हैंड से कीजिए ताकि कोई स्क्रेश नहीं आए बाकी आप स्क्रब जितना राउंड राउंड करोगे उतना जड़ा सही है उससे ुसे इसकिन भी आपकी जल्दी निकल जाएगे जो ड्याड स्किन है और आपकी कोई स्क्रेश भी नहीं आएगा बस यह स्क्रब करने का तरीका होता है हमें राउंड करना है ताकि कोई स्क्रेश नहीं आए थैंक्स फॉर वाचिंग मैं वीडियो थैंक यू बावाई पिलीज सब्सक्राइब मैं चैनल